राधे राधे कैसे आप सभी आशा करती हूँ कि बढ़िया होंगे त्योहारों का खाना भी अच्छे से पचा नहीं है और शादियों का सीजन शुरू हो गया है तो मेरे घर में सब ने बोला कि ममा आज नो कुछ देसी स्टाइल बना लो मैंने का ठीक है तो मैं बाजरे की रोटी बनाऊंगी आज बिलकुल शुद देसी स्टाइल खाना जो चुल्ले पर बनता है वही वाला लेकिन हाँ गैस पर बनाऊंगे क्यों कि चुल्ला मेरे पास नहीं है तो एकदम बढ़िया वाली रेसिपीज हैं प्रोपर थाली टाइप शेयर करने जा रही हूं और सर्दियों का मोसम शुरू होने वाला है सर्दियों में इस तरीके का खाना बढ़िया लगता है तो फ्रिज से मैंने कुछ सामान निकाला है बहुत ही बढ़िया बढ़िया और एजी वाली रेसिपी शेयर करूंगी जिसे आप जब एक बर बना कर खाएंगे तो बोलेंगे कि नहा मज़ा आगया आज की वीडियो अगर आपको पसंद आती है कुछ भी अच्छा लगता है तो प्लीज इसे एक लाइक, कॉमेंट और शेयर जरूर कीजेगा इससे मुझे बहुत अच्छा लगता है आपके कॉमेंट्स और लाइक शेयर देखकर मुझे ये लगता है कि आपको वास्तों में ही मेरा कॉंटेंट पसंद आ रहा है तो मैंने निकाली है दही, दही भारी रखा वा था, मैंने फ्रिज में नहीं रखा था दही जब भी आप कड़ी बनाए, make sure कि आपका दही खटा होना चाहिए तो ये packet वाला दही है, मेरे पास दही घर का जमावा नहीं था क्योंकि मेरे पास जामन के लिए दही नहीं था और मैंने एक दो बार बजार की दही से जब जामन लगाया तो दही ना अजीब सी चिपचिपी सी बन रही थी, लिक्विडी लिक्विडी सा एकदम ड्रोप ड्रोप से गिर रहे थे, बिलकूर टैक्शर ऐसा था कि आप उसे खाई नहीं सकते, अगली वो दिखने में लग रही थी तो फिर मैंने बजार की दही इस्तेमाल करी, वो वाली दही मैंने फैंक दी तो मैंने आधा लीटर दही लिया, उसको फेंटा अच्छे से फिर उसमें डाला है मैंने तक्रीबन वन फोर्थ कप के करीब बेसन, रूटीन के मसाले, हल्दी, मिर्ची, नमक, धनिये कप पाउडर और आधा किलो दही थी तो मैंने तक्रीबन इसमें 750 ml के करीब पानी डाला है, यानि कि आधा लीटर से 500 ml पानी जादे डाला है और अच्छे से मिक्स करके मैंने कड़ी के बेटर को साइड में रख दिया है अब पकोड़े बनाने के लिए मैंने बेसन लिया है, इसमें भी मैंने रूटीन के मसाले डाले है, हल्दी, मिर्ची, नमक, धनिये कप पाउडर, थोड़़गा से जीरा आप चाहे तो अजवायन भी डाल सकते हैं, थोड़ा कसूरी मेथिर, चिली फ्लेक्स भी डालेगा, इससे स्वाद बहुत अच्छा आता है आप इसमें कलोंजी भी डालेंगे तो बड़ा ही मसदार फ्लेवर आता है, मुझे मिली नहीं तो मैंने नहीं डाला अच्छे से फेटना है इसको 5-6 मिनट जितना आप बेसन को फेटेंगे यहाँ पर उतने ही पकोड़े आपके फलफी स्पोंजी बनेंगे कोई मीठा सोड़ा अगेरा एड़ करने की आवशकता बिल्कुल भी नहीं है तो मैं कुकर में कड़ी बनाऊंगी, सीटी नहीं लगाऊंगी, लेकिन कुकर में कड़ी बनाना मुझे बहुत अच्छा लगता है तो मेरे इस कुकर के बारे में काफ़े सारे कॉमेंट्स आते हैं कि आपने कहां से लिया कौन से ब्रैंड का है ये लिंक में छोड़ दूँगे, आप चेक कर सकते हैं, ये विनोध ब्रेंट का है और भोती बढ़ी है, विनोध तो मैंने सरसो का तेल गरम करकेस में डाला है, हींग, राई, जीरा और मेथी, दाना और सूखी लाल मिर्ची एक तोड़कर और एक टेबरिस्पून कच्चे चावल, चावल डालकर भून लेना है, हलका सा चावल का रंग बदल जाएगा, एकदम सफेद सफेद और क्रिस्पी से दिखेंगे, फिर गोल गोल कटेवे आलू और एक स्लाइसिस में कटवा प्याज म बनाना, वास्तों में बता रही हूं, आप बोलोगे कि नेहा बहुत ही शांदर कड़ी है, इतना बढ़ी हा स्वादा है, जैसे डाबो वाली कड़ी में आता है, अब मैंने हरी मिर्ची डाल दे और कड़ी को लगातार चलाना है, अगर आपने यहां पर एक खद का आने तक कड़ी से नहीं चलाया, तो आपकी कड़ी फट जाएगी, और नमक भी मैंने शुरुआत में डाल दिया था, काफी सारे लोग नमक नहीं डालते हैं, शुरुआत में उनको यह डर रहता है कि कड़ी फट जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होता है, जो दही की कड़ी या, मतलब ज नहीं शांदार बनेगी, कड़ी में मलाई जब तक ना जाए तब तक उसको पकाना है, कड़ी और साग, दोनों जितना पकेंगे, उतना ही मजदार फ्रीवर आता है, आप मुझे बनानी थी गारलिक वाली चटनी, जो राजिस्थानी स्टाइल में बनाती हूं, बहुत ही ब निर्चो को इस सिल बट्टे में डाला, सिल पर फिर नमक और गारलिक डाला और इसे पीस लिया, बहुत अच्छी चटनी बनती है इस तरीके से, पानी वगएर का इस्तिमाल नहीं करना है, अगर आपको पिसने में थोड़ी सी प्रोब्लम हो रही है तो थोड़ा बहुत पा इसे मिक्स करके मैं से कड़ी में मिला दूंगी, तो बहुत ही बढ़ी हा फ्लेवर आएगा, अगर अगर आप गारलिक नहीं खाते तो सूखी लाल मिर्ची को जब आप पाने में भिगो रहे हैं, तो उसमें दो चम्मा सूखा धनिया एड़ कर ये, साथ में एक चम्मा जीर और अभी भी मैं इस कड़ी को पकाऊंगी, कड़ी और साग जितना आप मिने पकाएंगे उतना ही स्वादिष्ट ये दोनों चीजे बनती है, एकदम स्लो फ्लेम पर कड़ी पर जब तक मलाई ना आए तब तक इसे पकाना है, तो इस स्टेज पर मैंने इसमें थोड़ा सा क कड़ी के पकोड़े स्पोंजी और जालीदार बनेंगे, इस कड़ी को टेस्टी बनाने के लिए एक इंच अधरक का टुकड़ा इस स्टेज पर कद्दुकस कर दीजेगा, और कड़ी को वापसे पकने दीजे, अब तेल को मैंने मीडेम हीट पर गरम किया है, इसमें छोटी चोटी पकोड़िया हम बना लेंगे, हमारे हैं कड़ी के जो पकोड़िया होती हैं अग्दम प्लेन बनती हैं, कुछ लोगों को मैंने देखा है, वो आलू के प्याच के पकोड़े बनाते हैं, लेकिन हमारे हैं यूपी में मैक्जिमम टाइम प्लेन पकोड़िया ही बनती ह और इन्हें पकोडी ही कहते हैं तो मैंने ने बनाया सरसो के तेल में इनसे सुआत बहुत ही जादा बढ़िया आता है तो जैसी पकोड़े बन जाएंगे तुरंट मैं कड़ी में डाल दूँगी गर्मा गर्म कड़ी पक रही है और गर्मा गर्म पकोड़े फ्राई हो चुके हैं तो इस तरीके से एकड़ी को अच्छे से पी लेंगे और बहुत ही मसदार कड़ी बनेगी अब इस कड़ी के पकोड़े बनाने के बाद मैंने पूरा तेल निकाल दिया और थोड़े से तेल में मैंने राई और लस्तन डाला है थोड़े सी लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे कस्मीरी लाल मिर्ची पाउडर है ये और सूखी लाल मिर्ची डालेंगे और बस अच्छे से इस कड़ी के छोंक को हम कड़ी में मिला देंगे अगर आप गारलिक नहीं मुझे तो रोटी के साथ पढ़िया लगती है अब मैं इस कड़ी के साथ ना आज बनाऊंगी बाजरे की रोटी जो बहुत ही एवर ग्रीन कॉंबिनेशन है कड़ी तो आपने बहुत खाई होगी चावल के साथ ग्यों की रोटी के साथ लेकिन एक वर मेरे कहने से बाजरे की के साथ कड़ी खाना आपको ओल टाइम फेवरिट हो जाएगा तो बस मैंने एक ही रोटी का आटर लिया है क्योंकि मैं अपने लिए बना रही हूं तो इस आटे में मैंने थोड़ा सा नमक डाला और थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर मैंने इसका डो बना लिया आप चाहे त मुस्त पांस से साड़े पांस साल रही हूं और वहां पर ही मैंने देखा था कि गर्मियों में भी जो गुजराती लोग हैं वो बाजरे की रोटी बनाते हैं तो महीं पर मैंने भी इसको अपने मील में इंक्लूड किया था हमारे यहां पर यूपी में ज़्यादा तर मक्के की रोटी बनती है लेकिन गुजरात में जाने के बाद मैंने इस रोटी को बनाना बनाना तो खेर वही है जैसे मक्के की रोटी बनाते हैं सेम प्रोसेस है पर मैंने इसे खाना सीखा हैं ट्रस्ट मी गाईज यह मुझे बहुत पसंद आई गवार की फली के साथ खाना हो या और बस धीमी आज़ पर इसे सेहना है, मैंने इसे सेहने के लिए मिट्टी का तवे कर अस्थिमाल किया है, ये भी मैंने गुझरात से खरीदा था, जितने भी गुझराती लोग होते हैं वो मिट्टी के तवे पर ही बाजरी की रोटी बनाते हैं, और मेरी रोटी तो सिधुन बहुत चोटी है उनकी रोटी बहुत बड़े-बड़े साइस की होती है कुछ लोग रोटी को एकदम पतला बनाते हैं बाजरी और मक्की की रोटी हमेशा थोड़ी सी थीक होती है बड़े साइस की होती है और हमेशा मीठी-मीठी आज में सिखती है अगर आप इसे फुल फ्लेम पर सेखेंगे तो रोटी में मज़ा नहीं आएगा ये रोटी comparatively थोड़ी सी सखत होती है, कड़ी होती है, बहुती बढ़िया लगती है I have no words, किसका सुआद में कैसे बताओं आपको जो लोग खाते हो ना पता होगा गरम गरम बाजरी की रोटी को धीमी धीमे आज पर सेख कर, इस पर खुब सारा घीया, फ्रेश मक्षन डाल कर खाना, इससे बढ़िया कोई combination नहीं है तो बस यहाँ पर धीमी धीमे आज पर मैंने लाल-लाल होने तक ये रोटी सेख ली है मैं आपको closely भी एक रोटी बना कर दिखाऊंगी कि किस तरीके से बनाना है, so that कोई beginner भी आसानी से बना लेगा ये रोटी ज़्यादा तर चुले पर बनती है, जो मिट्टी का चुला होता है पर चुकी भईया, हमारे पास तो चुला है नहीं, तो हम गैस भी चुले वाला काम कर लेते हैं, slow flame पर से मैं सेख लेती हूँ, बहुत बढ़िया ये देखे इस तरीके से आपको bowl को बढ़ा करना है, और दोनों हातों पर थोड़ थोड़ पानी लगाना है, और किनारे इस तरीके से आपको कर लेना है, ताकि इन में cracks ना आए, हलके फुल के cracks आना स्वभावी का है, मक्की और बाजरे की रोटी में आ जाते हैं, तो चिंता वाली इसे इसके जो किनारे हैं वो पतले करने है, और सेंटर में से थोड़ा सा मोटा रखना है, और बस फिर दी में आज पर आपको तवे पर से सेखते जाना है, बिल्कुल इस तरीके से रोटी को सेख लीजेगा, तो आपकी रोटी बढ़िया बन कर तयार हूँ, तो रोटी तो सरदी हो या गर्मी इस प्रोसेस से आप महिने भर की मलाई का मक्खन भी कुछी सेकिंड्स में बना सकते हैं, तो ये दही और मलाई से बनाया गया मक्खन एकदम प्योर होता है, बहुत बढ़िया फ्लेवर इस से आता है, तो बाजरे की रोटी बनी है, कड़ी बनी है, तो म मक्खन भी बन गया है, थोड़ा सा पानी ठंडा वाला डाल कर इसको मैंने क्लीन कर लिया, कटोरी भर के ताजा मक्खन बना लिया, इसका स्वाध तो भाई इतना बढ़िया आता है, कि किसी चीज का हो इनी सकता, तो बाजरे का रोटला, साथ में खुब सारा मक्खन मैंने बनती है, साथ में मैंने बनाए थे चावल और कड़ी, ओ भाई साब, क्या कॉम्बिनेशन है सारी चीजों का, आप ट्राई करिएगा, स्टेप बाई स्टेप ये सारी रेसिपीज आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आने वाली है, गुजरात में जब हम थे तो कैई जंगे ऐसी थी वहाँ पर, जहां पर बिल्कुल ये खाना पतल में सर्व होता था, बिल्कुल ऐसा लगता था जिसकी मम्मी ने बनाया हो, तो आज मैंने वही खाना बनाया है, वो इस ओवर करते करते भी मूँ में पानी आ रहा है, जिसमें की वीडियो ये दो तिन दिन पुरानी ह तो कड़ी खाकर और साथ में चटनी और बाजरे का रोटला खाकर मेरी तो आत्मा की तृपती हो गई, मज़ा आ गया, आप लोग बताईएगा कि कौन से ऐसा फूड है, जिसको खाकर आपको ये लगता है, कि मज़ा आ गया होता है, कोई एक कमफर्ट फूड होता है, मुझ आते की रोटी होती है, लेकिन ट्रस्समी उसमें स्वाद नहीं है, स्वाद तो कड़ी-कड़ी रोटी होती है, जो ऐसी कड़ी-कड़ी होती है, जो ऐसी कड़ी-कड़ी में आज पर सेखना है, और कड़ी के साथ बाजरे की रोटी का कॉंबिनेशन, आइकान टैली, टैली नहीं कितना सौअ होता पाजरेगे रोटी आपजिस के साथ पसंद हैं कॉमेंट कटी जरूर», सरसो, साथ चाहि के साथ, और घणी, और गॉर क्याहिए को अलयाद में चाहिं reduces of the cook shop, if you do, मन्था की नीचे सीमी दिल आगे चुला बालकनी में बना लूबर इस इस नोट आलाओड एट माई एरिया तो मैंने गैस भी बना ली मिट्टी का तवा था मेरे बास बहुत बढ़ी हां स्वादिस में आता है बहुत ही शांदार तो एक बाइट लेना तो बनता है बच्ची भी स्कूल से आ गए है और मेरी ये चटपटी डेसी डेसी स्टाइल थाली बनकर ती आ रहे हैं ट्राइ करिएगा आपके बहुत पसंद आएगी जन्नत इससे बढ़िया कुछ नहीं है प्रस्ट नहीं और कड़ी में न एक चम्मत शुद्ध गी डालकर खाना आप जन्नत के दर्शन कर लोगे इतना शांदार ये लगने वाला है कड़ी में हमेशा देसी गी डालकर खाओ बहुत बढ़िया लगता है और जो कड़ी के अंदर ये हरी मिर्ची और लाल मिर्ची डालते हैं नहीं का सौध बहुत बढ़िया आता ये ना पक जाती है और एकदम से सौफ्ट हो जाती है तब आप खाना इन्हें मजदार लगती है बहुत तो यहीं तक था मेरा आज का वीडियो आशा करतें कि आपक बाजरे की रोटी साथ में चट्ने और फ्रेश मक्षन बनाने का तरीका 100% पसंद आया होगा वीडियो को लाइक कोमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूले धन्यवाद